हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए देर न करते हुए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वह है, बार किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो बार जो है वह वायुमंडलीय दाब का मात्रक है। इसका वायुमंडलीय दाब का मात्रक है। भारी जल यानी हैवी वाटर का अणुभार कितना होता है? तो हैवी वाटर का अणुभार जो है ट्वेंटी यानी बीस होता है। अस्सी किलोग्राम का एक व्यक्ति लिफ्ट में त्वरित गति से जा रहा है। यदि एकाएक लिफ्ट का केबल टूट जाए तो गिरते हुए व्यक्ति का भार क्या होगा? तो गिरते हुए व्यक्ति का भार जो है शून्य होगा। सूर्य के परितः पृथ्वी की भ्रमण गति कितनी है? तो पृथ्वी की भ्रमण गति जो है उनतीस पॉइंट आठ किलोमीटर प्रति सेकंड है। यदि किसी रेडियो स्टेशन से 25 मीटर बैंड पर प्रसारण हो रहा है तो प्रसारण की आवृत्ति क्या है? तो प्रसारण की आवृत्ति 1.2 गुणे एक सौ चार किलो हर्ट्ज है। सेल का ईएमएफ का निरूपित करता है तो कार्य ऊर्जा निरूपित करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में डीओएस यानी डॉस क्या होता है? तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। क्या होता है? Disk operating system. सर्वाधिक वैद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? तो फ्लोरीन है। डेंड्रोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? तो जो है यह झाड़ियों एवं वृक्षों के अध्ययन से इसका संबंध है। प्रतिजैविक पेनिसिलिन किसके प्राप्त किया जाता है? तो कवक से प्राप्त किया जाता है। ट्रेकोमा रोग किस अंग से संबंधित रोग है? तो ट्रेकोमा रोग जो है वह आंख से संबंधित रोग है। किससे संबंधित? आंख से संबंधित रोग है। पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में की थी। कब की थी? उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में एंडरसन महोदय ने पॉजिट्रॉन की खोज की थी। ठीक। युग्म उत्पादन की घटना क्या है? तो किसी नाभिक द्वारा जी किरण फोटान के अवशोषण के फलस्वरूप पॉजिट्रॉन और इलेक्ट्रॉन उत्पन्न करने की घटना को युग्म उत्पादन की घटना कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्नौली का सिद्धांत आधारित है। तो बर्नौली का सिद्धांत जो है ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत पर आधारित है। किस पर? ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है।
कौन सी धातु भविष्य की धातु कहलाती है? तो जो है टाइटेनियम जो है वह भविष्य की धातु कहलाती है। हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है? तो ट्रिटियम है। ईईजी नामक यंत्र से क्या अंकित किया जाता है? तो इससे जो है मस्तिष्क की वैद्युत सक्रियता अंकित की जाती है। गाउट के रोगियों को कौन सा भोजन करने की सलाह दी जाती है? जो कि कम प्रोटीन वाला या अधिक प्रोटीन वाला होता है? तो कम प्रोटीन वाला भोजन करने की सलाह जो है इनको दी जाती है। कैटरेक्ट किस अंग की बीमारी है? तो यह जो है आंख की बीमारी है। एपिडेमियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें महामारी रोगों का अध्ययन किया जाता है। वयस्क मनुष्य में कितनी हड्डियां होती हैं? तो वयस्क मनुष्य में 206 हड्डियां होती हैं। कितनी हड्डियां होती हैं? 206 हड्डियां होती हैं। मनुष्य मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, तो मनुष्य मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग सेरेब्रम होता है। क्या होता है? सेरेब्रम होता है। किस रक्त समूह वाला व्यक्ति सभी से रक्त ग्रहण कर सकता है? तो ए बी रक्त ग्रुप वाला व्यक्ति जो है सभी से रक्त ग्रहण कर सकता है। क्षय रोग के लिए जैवरोधी प्रयोग होता है, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है इसके लिए प्रयोग होता है। फ्यूज वायर का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो फ्यूज वायर का प्रयोग जो है अनावश्यक उच्च विद्युत धारा को परिपथ में गुजरने से रोकने के लिए किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतम घात वर्ग धातु है तो सोना है। द्रवित पेट्रोलियम गैस यानी एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस में होती है, तो इसमें जो है ब्यूटेन एवं प्रोपेन होती है। क्या होती है? ब्यूटेन एवं प्रोपेन। सुप्रतिष्ठित गन्ने का वनस्पतिक नाम क्या है? इसका वनस्पतिक नाम जो है गन्ने का सेकेरम अफिसिनेरम है। क्या है? सेकेरम अफिसिनेरम। सफेद भृंगक का वैज्ञानिक नाम, इसका वैज्ञानिक नाम जो है होलोट्रिचिया कॉन्सिगुनिया है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा वर्गीकृत सस्य मौसम तथा सस्य पारिस्थितिकी जोन की संख्या क्रमशः कितनी है? तो क्रमशः जो है पंद्रह एवं एक सौ इकतीस है। स्वपरागण प्रक्रिया किससे संबंधित है? तो वह स्वनिषेचन से संबंधित है। पशुओं में नए पैदा हुए बछड़े को खीस कितने दिनों तक पिलानी चाहिए? तो दस दिनों तक यह पिलानी चाहिए।
पशुधन के क्षेत्र में गाय में दुग्ध ज्वर रोग किस पोषक तत्व की कमी से होता है? तो यह जो है कैल्शियम की कमी से होता है। आलू के चिप्स बनाने हेतु कौन सी प्रजाति योग्य होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आलू चिप्सोना एक दो तीन प्रजातियां होती हैं। फूल गोभी में व्हिपटेल व्याधि किस पोषक तत्व की कमी से होता है? तो यह जो है मॉलिब्डेनम की कमी से होता है। पाइराइट का सूत्र है, तो पाइराइट का सूत्र जो है एफ ई एस टू है। क्या है? F E S two. ध्वनि को आंख की भांति उपयोग करने वाला पशु पक्षी है तो चमगादड़ है। क्या है? चमगादड़। मनुष्य शरीर में कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो एनेमल है। क्या है कठोरतम पदार्थ? एनेमल। एक हार्ट बीट में अनुमानतः कितना समय लगता है? तो जीरो पॉइंट आठ सेकंड का समय लगता है। कितना? जीरो पॉइंट आठ सेकंड का समय लगता है। सिस्मोमैनोमीटर किस कार्य के लिए प्रयोग किया जाता है? तो रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर नापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है। प्रकाश के कौन से अवयव क्लोरोफिल द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं? तो नीले और लाल रंग के अवयव जो है प्रकाश के अवयव क्लोरोफिल द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। क्रायो अभिरक्षण किस ताप पर क्रिया किया जाता है? तो माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस पर। प्राकृतिक यूरेनियम में यू टू थ्री फाइव का प्रतिशत लगभग कितना होता है? तो जीरो पॉइंट बहत्तर प्रतिशत होता है। भारत में satellite tracking and ranging station कहाँ स्थित है? तो यह जो है कावालूर तमिलनाडु में स्थित है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तो तिरुवनंतपुरम में स्थित है। कौन सा बम केवल जीवित वस्तुओं को प्रभावित करता है, इमारतों को नहीं? तो न्यूट्रॉन बम जो है केवल जीवित वस्तुओं को प्रभावित करता है, इमारतों को नहीं करता है। किसान खाद कही जाती है तो कैल्शियम अमोनिया नाइट्रेट जो है किसान खाद कही जाती है। पूसा जय किसान किसका सोमोक्लोन है? तो यह जो है भारतीय सरसों का सोमोक्लोन है। पेलोफॉस उर्वरक में पी टू ओ फाइव की प्रतिरक्षा मात्रा पाई जाती है तो ग्यारह प्रतिशत पाई जाती है। गन्ने में पहला झुलसा किस पादप पोषक तत्व की कमी में पैदा होता है? तो मैग्नीज तत्व में पैदा होता है। कैम प्लांट्स में रंध्र कब खुलते हैं? तो रात्रि के समय खुलते हैं। टीपीएस तकनीकी किस फसल से संबंधित है? तो जो है यह आलू पोटैटो बीज विकास हेतु संबंधित है।
देश में हरित क्रांति उन्नीस सौ छाछठ से सड़सठ में कृषि खाद्यान्न उत्पादन क्षेत्र में आई, जो मुख्यतः किस फसल में सफल रही, जिसके पितामह जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन भारत में तथा डॉक्टर नोरमान अर्नेस्ट बोरलाग विश्व में रहे हैं? तो गेहूं में, गेहूं में सोनरा तिरसठ, सोनरा चौसठ तथा नरमारोही प्रजातियों द्वारा। श्री तकनीकी प्रयोग की जाती है, तो श्री तकनीकी जो है धान यानी राइस में प्रयोग की जाती है। श्री जो है एस आर आई, इसका full form system of rice intensification है। टमाटर का लाल रंग किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? तो लाइकोपीन की कमी के कारण टमाटर का रंग लाल होता है। किस वैज्ञानिक ने पोलोनियम तत्व की खोज की थी? तो पियरे क्यूरी एवं मैडम क्यूरी ने पोलोनियम तत्व की खोज की थी। द्रवित सोडियम क्लोराइड विद्युत धारा का प्रवाह कर सकता है क्योंकि इसमें मुक्त आयन उपस्थित होते हैं। क्या उपस्थित होते हैं? मुक्त आयन उपस्थित होते हैं। एलपीजी में मुख्यतः होती है तो मीथेन, प्रोपेन तथा ब्यूटेन गैस होती है। कैल्शियम कार्बाइड पर जल डालने से कौन सी गैस निकलती है? तो एसिटिलीन गैस निकलती है। कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है। दांत मुख्य रूप से किसके बने होते हैं? तो यह जो है डेंटाइन के बने होते हैं। किन तरंगों का ध्रुवण संभव है? तो केवल अनुप्रस्थ तरंगों का ध्रुवण संभव है। डेसिबल किसका मात्रक है? तो डेसिबल जो है ध्वनि की तीव्रता का मापक है। किसका? ध्वनि की तीव्रता का मापक है। औद्योगिक रूप से पॉलीथीन किसके पॉलीमराइजेशन से बनाई जाती है? तो एथिलीन के पॉलीमराइजेशन से बनाई जाती है। सेलुलर एंड मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का केंद्र कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में स्थित है। रिफ्लेक्स एक्शन का नियंत्रण कौन करता है? तो स्पाइनल कॉर्ड करता है। कौन करता है? स्पाइनल कॉर्ड करता है। कैड का अर्थ है, तो कैड का अर्थ कंप्यूटराइज्ड एक्साइल टोमोग्राफी है। कोलोजेन किसका मुख्य घटक है? तो स्किन का मुख्य घटक है। खानों के अंदर अधिकांश विस्फोट किन गैसों के मिल जाने से होते हैं? तो मीथेन तथा वायु के मिल जाने से विस्फोट होते हैं। ठीक है। कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को कौन सा रंग प्रदान करता है? तो गहरा नीला रंग प्रदान करता है।
पेलाग्रा नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो यह जो है विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। त्रिवेणी सी एस फिफ्टी सिक्स एक नई विकसित प्रजाति जिसे C S two three five two के नाम से पहचानित किया जाता है, किस फसल की प्रजाति है? तो यह जो है राई, राया, लाहा अर्थात इंडियन मस्टर्ड के लिए जाना जाता है। अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन्स में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो इसमें जो है एन ओ टू तत्व पाया जाता है, यानी नाइट्रेट तत्व पाया जाता है। धान की कौन सी बौनी प्रजाति भारत में सर्वप्रथम विकसित की गई? तो गोविंद प्रजाति जो है सर्वप्रथम विकसित की गई वर्ष उन्नीस सौ बयासी में। एग्रोनॉमी सस्य विज्ञान किस भाषा शब्द से विकसित है? तो यह जो है ग्रीक भाषा शब्द से विकसित है। एग्रीकल्चर अर्थात एग्री प्लस कल्चर शब्द लिया गया है, तो यह जो है लैटिन भाषा से लिया गया है। किस भाषा से लिया गया है? लैटिन भाषा से लिया गया है। लवणीय मृदा में विनिमयशील सोडियम की प्रतिशत मात्रा होती है तो पंद्रह प्रतिशत से कम होती है। लवण युक्त क्षारीय मृदा में विनिमयशील सोडियम की प्रतिशत मात्रा होती है तो पंद्रह प्रतिशत से अधिक होती है। अम्लीय मृदा का पीएच मान होता है तो अम्लीय मृदा का पीएच मान सेवन पॉइंट जीरो से कम होता है। क्षारीय मृदा का पीएच मान तो क्षारीय मृदा का पीएच मान zero point seven point zero से अधिक होता है। ठीक है, अम्लीय का सेवन पॉइंट जीरो से कम तथा क्षारीय का सेवन पॉइंट जीरो से अधिक पीएच मान होता है। भारत में कृषि क्षेत्र का लगभग कितने प्रतिशत क्षेत्र वर्षाधीन है? तो साठ प्रतिशत क्षेत्र जो है वर्षाधीन है। कंक्रीट की बनी सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना अधिक कठिन क्यों होता है? क्योंकि पैरों और कंक्रीट के मध्य घर्षण की अपेक्षा पैरों और बर्फ के मध्य घर्षण कम होता है, इसलिए उस पर चलना जो है अधिक कठिन हो जाता है। भूस्थिर या तुल्यकालीन उपग्रह का घूर्णन का आवर्तकाल कितना होता है? तो चौबीस घंटे का होता है। परिक्रमारत अंतरिक्ष यान से एक पिंड बाहर छोड़ दिया जाए तो क्या होगा? तो यान के साथ उसी वेग से गति करता रहेगा। गहराई और खारापन बढ़ने से समुद्र के पानी का घनत्व कैसे बदलता है? तो वह जो है बढ़ता है। ठीक है, बैरोमीटर में जल की तुलना में पारे के उपयोग का प्रमुख कारण है तो पारे का घनत्व अधिक व वाष्प दाब कम होना है। लोहे की वस्तुओं को जंग क्या बनने से लग जा, जाती है? तो आयरन ऑक्साइड बन जाने से लग जाती है।
रासायनिक दृष्टि से हीरा क्या है? तो रासायनिक दृष्टि से हीरा शुद्ध कार्बन है। शहद जिसमें शर्करा की सांद्रता अधिक होती है उसके खराब न होने का क्या कारण है? तो पानी निकाल लिए जाने के कारण उच्च परासरणी सामर्थ्य में जीवाणु सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह सकने के कारण। जिन देशों में पॉलिश किया हुआ चावल मुख्य अनाज के रूप में खाया जाता है वहाँ के लोग किस रोग से पीड़ित हो जाते हैं? तो वहाँ के लोग जो है बेरी बेरी रोग से पीड़ित हो जाते हैं। देश में आम्रपाली आम की प्रजाति किस वैज्ञानिक ने विकसित की थी? तो डॉक्टर आर एन सिंह द्वारा विकसित की गई थी। H Q P M five मक्का की प्रजाति की विशेषता है तो यह जो है उच्च गुणवत्ता प्रोटीन लाइसिन में धनी ट्रिप्टोफैन तत्व में प्रचुरता की विशेषता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगला प्रैक्टिस सेट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, thank you. जय हिंद, जय भारत।